हेलो जी नमस्कार मैं हूँ देवबिंद और आप सभी लोगों का मेरे इस यूटूब चैनल टेक देव में स्वागत है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग लिब्रे ओफिस के सभी सौप्टेर्स को रन कमांड के द्वारा खोलना सिखेंगे तो दोस्तो ये है लिब्रे ओफिस रन कमांड का यूटूब पर पहला वीडियो जिसके अंदर मैं आपको लिब्रे ओफिस के सभी सौप्टेर्स को रन कमांड से चालू करना बताऊंगा ओके तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं तो आज के इस वीडियो में हम लोग रन कमांड के द्वारा लिब्रे ओफिस राइटर, लिब्रे ओफिस कैलक, लिब्रे ओफिस इंप्रेस, लिब्रे ओफिस बेस, लिब्रे ओफिस ड्रा, लिब्रे ओफिस मैथ, इन सभी सौप्टेर को चालू करना सीखेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए आपको अपने कीबोर्ट से बिंडो प्लस आर बटन प्रेज कर देना है इसको प्रेज करते ही आपका रन डायलोग बॉक्स ओपन हो जाएगा जो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसको ओपन करने के बाद आपको इस वाले बॉक्स में लिब्रे ओफिस राइटर सौफ़वर को चालू करने के लिए आपको यहाँ पर टाइप करना है यस राइटर ओके आप यहाँ पर टाइप करेंगे यस राइटर Yes का मतलब है Start Writer मतलब Libre Office Writer Software यहाँ पर मैंने टाइब कर दिया Start Writer Start का आपको Sort Name Yes टाइब करना है इसके बाद आपको यहाँ पर टाइब करना है Writer याद रहे आपको बीच में इसमें कोई भी Space नहीं लगाना है तो मैंने हाँ पर टाइब कर दिया Yes Writer इसके बाद मैंने हाँ से OK कर दिया इसको OK करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा Libre Office Writer Software है यहाँ पर ओपन होगा है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं OK तो चलिए हम लोग Next Software को चालू करते हैं Next Software चालू करने के लिए आपको अपने Keyboard से Window Plus R Button प्रेज करना है और इसको प्रेज करने के बाद आपका Run Dialog Box ओपन हो जाएगा और इसको ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है Yes Calc OK मैंने हाँ पर टाइप कर दिया Yes Calc Calc मेरे Software का नाम है जो Writer के बाद आता है तो मैं Step By Step सभी Software को चालो करके आपको दिखाऊंगा तो मैंने हाँ पर टाइप कर दिया Yes Calc तो मैंने हाँ पर टाइप कर दिया Start Calc इसके बाद आपको यहाँ से OK कर देना है इसको OK करते ही आपका जो Libre Office Calc सौफ़वेर है यहाँ पर Open हो जाएगा जो आप यहाँ पर देख सकते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा Libre Office Calc सौफ़वेर है यहाँ पर Start हो गया OK तो चलिए हम लोग अब Next Software को चालो करते हैं Next Software को चालो करने के लिए आपको अपने कीबोर्ट से Window प्लस R बटन प्रेज करना है और इसको प्रेज करते ही आपका Run Dialog Box ओपन हो जाएगा इसके बाद आपको यहाँ पर टाइप कर दिना है Yes, Impress OK मैंने हाँ पर टाइप कर दिया Yes, Impress और यह टाइप करने के बाद आपको यहाँ से OK कर दिना है इसको OK करते ही आपका जो Libre Office Impress Software है यहाँ पर Open हो जाएगा जो आप यहाँ पर देख सकते हैं अब Next Software है Libre Office Base इसके लिए आपको अपने कीबोर्ट से Window प्लस R बटन प्रेज करना है इसको प्रेज करते ही आपका Run चालू हो जाएगा इसके बाद आपको यहाँ पर टाइप कर दिना है Yes Base मैंने आपको टाइप कर दिया Yes Base इसके बाद आपको यहाँ से OK कर दिना है इसको OK करते ही आपका जो Libre Office Base का Software है यहाँ पर Open हो जाएगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर टाइप है Welcome to the Libre Office Database बिजाड तो आपको यहाँ पर कुछ सेट अप करना है और सेट अप करने के बाद आपका जो Libre Office Base Software है वो चालू हो जाएगा मैंने सेट अप का वीडियो पहले ही बना दिया है अगर आपको वीडियो देखना है तो आप मेरे Libre Office प्ले लिस्ट में जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं ओके तो चलिए हम लोग अब Next Software को चालू करते हैं Next Software का नाम है Libre Office Draw इसके लिए आपको अपने कीबोर्ट से Window Plus R बटन प्रेज करना है इसको प्रेज करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप कर दिना है Yes Draw मैंने हाँ पर टाइप कर दिया Yes Draw मतलब Start Draw इसके बाद मैंने हाँ से OK कर दिया इसको OK करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा Libre Office Draw सौफट्वेर है यहाँ पर Open हो गया अब Next और Last सौफट्वेर है Libre Office Math इसके लिए आपको अपने कीबोर्ट से Window प्लस R बटन प्रेज करना है और इसको प्रेज करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप कर दिना है Yes Math मैंने हाँ पर टाइप कर दिया Yes Math अगर आप मेरा वीडियो सुरू से देख रहे हैं तो आपको मेरे Run Command में एक Character Common दिखा होगा जो है Yes तो आपको जिस भी Software को चालू करना है उसके आगे ज़च्ट आपको Yes टाइप करना है और Yes टाइप करने के बाद बिना किसी Space के अपने Software का नाम टाइप कर दिना है जैसे कि अगर आपको Libre Office Writer चालू करना है तो उसके लिए आप टाइप करेंगे Yes Writer अगर आपको Libre Office Calc चालू करना है तो उसके लिए आप टाइप करेंगे Yes Calc अगर आपको Impress चालू करना है तो आप लिखेंगे अगर आपको LibreOffice Math चालू करना है तो इसके लिए आप टाइप करेंगे Yes Math इसके बाद आप यहाँ से OK कर देंगे इसको OK करते ही आपका LibreOffice Math का सौप्ट्वेर ओपन हो जाएगा जो आप यहाँ पर देख सकते हैं ओके तो यह था LibreOffice का एक Important वीडियो जिसके अंदर मैंने आप लोगों को LibreOffice के सभी सौप्ट्वेर को Run Command के द्वारा ओपन करना बताया तो उमीद है कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को Like, Share, Share दोड़ करिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिये गए बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो थैंक्स पर आचिंग माई वीडियो